गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है लेसन नंबर नाइन, चिड़िया की बच्ची। इसमें एक चिड़िया के बारे में बताया जा रहा है जो उड़ते उड़ते एक धनी व्यक्ति के घर में, सेठ के घर में जाकर बैठती है। सेठ उसे देखता है, सेठ को वो बहुत अच्छी लगती है। तो सेठ उसे रुकने के लिए कि मैं तुम्हें सोने का पिंजरा दूंगा, अलग-अलग तरीके प्रलोभन देता है, लालच देता है। लेकिन चिड़िया इन चीज़ों से बहुत परे होती है। वो अपनी माँ के पास जाना चाहती है। शाम का समय हो जाता है और वो बार-बार कहती है कि मुझे मेरी माँ की याद आ रही है, मुझे अपनी माँ के पास जाना है, वो मेरा इंतज़ार कर रही होगी। लेकिन अलग-अलग तरीके से लालच देता है सेठ, अंत में वो चिड़िया वहाँ से चली जाती है। इस प्रकार से ये लेसन हम स्टार्ट करते हैं। माधव दास ने अपनी संगमरमर की नई कोठी बनवाई है। उसके सामने बहुत सुहावना, सुहावना यानी सुंदर, मन को अच्छा लगने वाला बगीचा भी लगवाया है। उनको कला से बहुत प्रेम है, धन की कमी नहीं है, कोई व्यसन, व्यसन यानी दोष, गलत आदत, दोष छू नहीं गया है। सुंदर अभिरुचि के आदमी हैं। अभिरुचि यानी मन को अच्छा लगने वाला, मन को अच्छा लगना, अभिरुचि के आदमी हैं। फूल पौधे रकाबियों, रकाबी यानी तश्करियाँ, प्लेट्स, तश्करियाँ, प्लेट्स, रकाबियों से होजों में लगे फव्वारों में उछलता हुआ पानी उन्हें बहुत अच्छा लगता है। समय भी उनके पास काफ़ी है। शाम को जब दिन की गर्मी ढल जाती है और आसमान कई रंग का हो जाता है, तब कोठी के बाहर चबूतरे पर तख्त डलवाकर, एक पलंग सा डलवाकर, मसनद, मसनद यानी एक गोल तकिया, गोल तकिया, मसनद के सहारे वह गलीचे पर बैठते हैं और प्रकृति की छटा, छटा यानी सुंदरता निहारते हैं। इसमें मानो उनके मन को, इसमें मानो उनके मन को तृप्ति, तृप्ति यानी संतुष्टि, संतुष्टि मिलती है। मित्र हुए तो उनसे विनोद चर्चा, विनोद चर्चा यानी हंसी मजाक, हंसी मजाक मजाक करते हैं, नहीं तो पास रखे हुए फर्शी हुक्के की सटक को मुंह में दिए, यानी हुक्का पीना, उसको मुंह में लिए हुए ख्याल ही ख्याल में संध्या, संध्या यानी शाम, शाम को स्वप्न की, स्वप्न यानी सपना, स्वप्न की भांति गुजार देते हैं। आज कुछ कुछ बादल थे, घटा गहरी नहीं थी, धूप का प्रकाश उनमें से छन छन कर यानी थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट होकर के आ रहा था। माधवदास मसनद के सहारे बैठे थे, उन्हें ज़िंदगी में क्या स्वाद नहीं मिला है, मतलब उनके पास तो सारी खुशियां हैं क्योंकि उनके पास पैसा है, तो क्या स्वाद नहीं मिला, पर जी भरकर भी कुछ खाली सा रहता है, मतलब सब कुछ होते हुए भी उन्हें अकेला सा फील होता है। उस दिन संध्या शाम के समय उनके देखते देखते सामने की गुलाब की डाली पर एक चिड़िया आन बैठी। चिड़िया बहुत सुंदर थी, उसकी गर्दन लाल थी और गुलाबी होते होते किनारों पर जरा जरा नीली पड़ गई थी। पंख ऊपर से चमकदार स्याह, स्याह यानी नीले रंग के, बिल्कुल नीले, नीले रंग थे। उसका नन्हा सा सिर तो बहुत प्यारा लगता था और शरीर पर चित्र विचित्र, चित्र विचित्र यानी अजीबो गरीब, अजीबो गरीब चित्रकारी थी। चिड़िया को मानो माधवदास की सत्ता यानी उसका जो वहाँ पे हुक्म था का कुछ पता नहीं था और मानो तनिक देर का आराम भी उसे नहीं चाहिए था। कभी पर हिलाती थी, कभी फुदकती थी, पर वह खुश, खूब खुश मालूम होती थी। अपनी नन्ही सी चोंच से प्यारी प्यारी आवाज़ निकाल रही थी। माधवदास को वह चिड़िया बड़ी मनमानी यानी अपने में मस्त रहने वाली, किसी की नहीं मानने वाली, उसकी स्वच्छंदता, स्वच्छंदता यानी घूमने वाला, बिना रोक टोक के घूमने वाला वाला बड़ी प्यारी जान पड़ती थी। कुछ देर तक वह उस चिड़िया का इस डाल से उस डाल थिरकना यानी घूमना देखते रहे। इस समय वह अपना बहुत कुछ भूल गए। उन्होंने उस चिड़िया से कहा, चिड़िया से कहा, आओ तुम बड़ी अच्छी आई, यह बगीचा तुम लोगों के बिना सूना लगता है, अकेला लगता है। सुनो चिड़िया, तुम खुश से, खुशी से ये समझो कि यह बगीचा मैंने तुम्हारे लिए ही बनवाया है। तुम बेखटके यानी बिना किसी डर के, बिना डर के यहाँ आया करो। चिड़िया पहले तो असावधान रही यानी सचेत रही, निश्चिंत, निश्चिंत निश्चिंत रही। फिर जानकर किसी बात उससे की जा रही है, वह एकाएक घबराई। फिर संकोच यानी शंका को जीतकर बोली, यानी एकदम से डर को हटा करके बोली, मुझे मालूम नहीं था ये बगीचा आपका है, मैं अभी चली जाती हूँ। पल भर सांस लेने में यहाँ टिक गई थी, रुक गई थी। माधवदास ने कहा, हाँ बगीचा तो मेरा है, ये संगमरमर की कोठी भी मेरी है, लेकिन इस सबको इन सबको तुम अपना भी समझ सकती हो, सब कुछ तुम्हारा है, तुम कैसी भोली हो, कैसी प्यारी हो, जाओ नहीं बैठो, मेरा मन तुमसे बहुत खुश होता है। चिड़िया बहुत बहुत सकुचा गई, घबरा गई घबरा गई। उसे बोध बोध हुआ, पता लगा, बोध हुआ कि यह उससे गलती तो नहीं हुई कि यह वह आके बैठ गई। उसका थिरकना रुक गया। भयभीत सी वह बोली, मैं थक कर यहाँ बैठ गई थी, मैं अभी चली जाऊंगी, बगीचा आपका है, मुझे माफ़ करें। भयभीत यानी डर करके। माधवदास ने कहा, मेरी भोली चिड़िया, तुम्हें देखकर मेरा चित्त, चित्त यानी मन, प्रफुल्लित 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 यानी प्रसन्न, प्रसन्न हुआ है। मेरा महल भी सूना है, वहाँ कोई भी चहचहाता नहीं है। तुम्हें देखकर मेरी रागनियों का जी बहलेगा, मतलब मेरा मन खुश होगा। तुम कैसी प्यारी हो, यहाँ ही तुम क्यों न रहो। चिड़िया बोली, मैं माँ के पास जा रही हूँ, सूरज की धूप खाने और हवा से खेलने और फूलों से बात करने में मैं ज़रा घर से उड़ाई थी। अब सांझ, सांझ यानी संध्या, शाम, शाम हो गई है और मेरी पास माँ के पास जा रही हूँ। अभी अभी मैं चली जा रही हूँ, आप सोच न करें, यानी ज़्यादा सोचे नहीं, मैं यहाँ से चली जाऊँगी। माधवदास ने कहा, प्यारी चिड़िया, पगली मत बनो, पगली यानी पागल मत बनो, ऐसी बातें मत करो। देखो तुम्हारी चारों तरफ कैसी बहार है, बहार यानी सुंदरता है, हरियाली है। वो उसको रोकने का प्रयत्न कर रहा है। देखो वह पानी खेल रहा है, उधर गुलाब हंस रहा है, भीतर महल में चलो, जाने क्या क्या न पाओगी। मेरा दिल वीरान है, वीरान यानी अकेला है, सूना है, मतलब घर में और कोई नहीं है मेरे अलावा। वहाँ कब हंसी सुनने को मिलती है। मेरे पास बहुत सा सोना मोती है, सोने का एक बहुत सुंदर घर मैं तुम्हें बना दूंगा, मोतियों की झालर यानी लटकन लगवा दूंगा। तुम मुझे खुश रखना, और तुम्हें क्या चाहिए माँ के पास बताओ क्या है। तुम यहाँ ही सुख से रहो मेरी भोली।
मेरी भोली चिड़िया। गुड़िया, चिड़िया इन बातों से बहुत डर गई। वह बोली, मैं भटक कर तनिक आराम के लिए इस डाली पर रुक गई थी, अब भूलकर भी ऐसी गलती नहीं होगी। मैं अभी यहाँ से उड़ी जा रही हूँ, तुम्हारी बातें मेरी समझ में नहीं आती है। मेरी माँ के घोंसले के बाहर बहुतेरी, बहुतेरी नहीं बहुत तरीके की, बहुत सारी सुनहरी धूप बिखरी पड़ रहती है। मुझे और क्या करना है? दो दाने माँ ला देती है और जब मैं पर खोलने बाहर जाती हूँ तो माँ मेरी बाट देखती है। बाट देखना यानी इंतज़ार करना, इंतज़ार या प्रतीक्षा करना रहती है। मुझे तुम और कुछ मत समझो, मैं अपनी माँ की ही हूँ। माधवदास ने कहा, भोली चिड़िया तुम कहाँ रहती हो? तुम मुझे नहीं जानती हो। चिड़िया बोली, मैं माँ को जानती हूँ, भाई को जानती हूँ, सूरज को और उसकी धूप को जानती हूँ, घास पानी और फूलों को जानती हूँ। महामान्य, महामान्य यानी महान व्यक्ति, तुम कौन हो? मैं तुम्हें नहीं जानती। माधवदास बोलता है, तुम भोली हो चिड़िया, तुमने मुझे नहीं जाना, तब तुमने कुछ नहीं जाना। मैं ही तो हूँ सेठ माधवदास, मेरे पास क्या नहीं है, जो मांगो मैं वही दे सकता हूँ। चिड़िया बोली, पर मेरी तो छोटी सी जात है, जाति यानी कास्ट है, जाति है, आपके पास सब कुछ है, तब मुझे जाने दीजिए। माधवदास कहता है, चिड़िया तू निरी, निरी यानी बिल्कुल, बिल्कुल अनजान है, मुझे खुश करेगी तो मुझे तुझे मालामाल कर सकता हूँ। चिड़िया बोली, तुम सेठ हो, मैं नहीं जानती सेठ क्या होता है, पर सेठ कोई बड़ी बात होती होगी, मैं असमझ हूँ, मैं अनजान हूँ। ठहरी, माँ मुझे बहुत प्यार करती है, वह मेरी राह देखती होगी, मैं मालामाल होकर क्या होंगी मैं नहीं जानती। मालामाल किसे कहते हैं? क्या मुझे वह तुम्हारा मालामाल होना चाहिए? सेठ बोलता है, अरे चिड़िया तुझे बुद्धि नहीं है, तू सोना नहीं जानती, सोना उसी की जगत को तृष्णा है, तृष्णा यानी लालसा है, लालच है, इच्छा है। ये दुनिया पैसों के लिए भाग रही है और तू उसको ही नहीं जानती। वह सोना मेरे पास ढेर का ढेर है, तेरा घर समूचा सोने का होगा, ऐसा पिंजरा बनवा कर दूंगा कि कहीं दुनिया में ना होगा, ऐसा कि तू देखती रह जाएगी, तू उसके भीतर थिरक फुदक कर यानी फुदकती हुई मुझे खुश करियो, तेरा भाग्य खुल जाएगा, तेरे पानी पीने की कटोरी भी सोने की होगी। वो उसको अलग अलग प्रकार की लालसा दे रहा है, लालच दे रहा है।
चिड़िया, वह सोने का क्या चीज़ होती है? सेठ, तू क्या जानेगी, तो तू चिड़िया जो है सोने का मूल्य सीखने के लिए तुझे बहुत सीखना है। बस ये जान ले कि सेठ माधवदास तुझसे बात कर रहा है, जिससे मैं बात तक कर लेता हूँ उसकी किस्मत खुल जाती है। तू अभी जग का हाल नहीं जानती। जग यानी संसार, संसार जगत, संसार की हालत नहीं जानती। मेरी कोठियों पर कोठियाँ हैं, बगीचों पर बगीचे हैं, दास दासियों यानी नौकर नौकरानियों की संख्या नहीं है, पर तुझसे मेरा चित्त प्रसन्न हुआ है। ऐसा वरदान कब किसको मिलता है रे चिड़िया, तू इस बात को समझती क्यों नहीं? चिड़िया बोलती है, सेठ मैं नादान हूँ, ना समझ हूँ, मैं कुछ समझती नहीं, पर मुझे देर हो रही है, माँ मेरी बाट देखती होगी, इंतज़ार करती होगी। सेठ, ठहर ठहर, इस अपने पास के फूल को तूने देखा? यह एक है, ऐसे अनगिनती फूल है, अनगिनत फूल हैं, ऐसे अनगिनती फूल मेरे बगीचे में हैं। वह भांति भांति के रंग के हैं, अलग अलग तरीके के हैं, तरह तरह की उनकी खुशबू है। चिड़िया तेने मेरा चित्त प्रसन्न किया है, मन प्रसन्न किया है, और वे सब फूल तेरे लिए खिला करेंगे। वहाँ घोंसले में तेरी माँ है, पर माँ क्या है? इस बाहर के सामने, इस हरियाली के सामने तेरी माँ क्या है? वहाँ तेरे घोंसले में कुछ भी तो नहीं है। तू अपने को नहीं देखती, कैसी सुंदर तेरी गर्दन है, कैसी रंगीन तेरी देह, देह यानी शरीर है, शरीर है। तू अपने मूल्य को क्यों नहीं देखती? मैं तुझे सोने से मंडकर तेरे मूल्य को चमका दूंगा। तेने मेरे चित्त को प्रसन्न किया है, तू मत जा, यहीं ठहर। चिड़िया, सेठ मैं अपने को नहीं जानती, इतना जानती हूँ कि माँ मेरी ओ है और मुझे यहाँ देर हो रही है। सेठ मुझे रात मत करो, रात में अंधेरा बहुत हो जाता है और मैं राह यानी रास्ता भूल जाती हूँ, रास्ता भूल जाऊंगी। सेठ ने कहा, अच्छा चिड़िया जाती हो तो जाओ, पर इस बगीचे को अपना ही समझो, तुम बड़ी सुंदर हो। यह कहने के साथ ही सेठ ने एक बटन दबा दिया। उसके दबने से दूर कोठी के अंदर आवाज़ हुई, जिसे सुनकर एक दास झपट कर, दास यानी नौकर, झपट कर झटपट भाग कर आया। यह सब क्षण भर में यानी थोड़ी सी देर में ही हो गया और चिड़िया कुछ भी न समझी। सेठ कहते रहे, तुम अभी माँ के पास जाओ, माँ बाट देखती होगी, पर कल आओगी ना, कल आना, परसों आना, रोज़ आना। यह कहते कहते दास को सेठ ने इशारा कर दिया और वह चिड़िया को पकड़ने के जतन में यानी कोशिश में लग गया। चला। सेठ कहते रह गए, सच कुछ तुम बड़ी सुंदर लगती हो, तुम्हारे भाई बहन हैं, कितने भाई बहन हैं? चिड़िया, दो बहन एक भाई, पर मुझे देर हो रही है। हाँ हाँ जाना, अभी तो उजेला है, उजेला यानी उजाला है, प्रकाश है। दो बहन एक भाई हैं, बड़ी अच्छी बात है। पर चिड़िया के मन के भीतर जाने क्यों चैन नहीं था। वह चौकन्नी यानी एकदम एकदम से आश्चर्यचकित हो रही थी। चौकन्नी हो होकर, सावधान हो होकर चारों ओर देखती थी। उसने कहा, सेठ मुझे देर हो रही है। चौकन्नी यानी सावधान।
सेठ ने कहा, देर अभी कहाँ, अभी उजेला है। घर के इतने और हाल सुनाओ, भय मत करो, डर मत करो। चिड़िया ने कहा, सेठ मुझे डर लगता है, माँ मेरी दूर है, रात हो जाएगी तो राह नहीं सूझेगी। इतने में चिड़िया को बोध यानी पता चला, एकदम से आया दिमाग में कि जैसे एक कठोर स्पर्श उसके देह को छू गया। कठोर यानी टफ, किसी ने स्पर्श यानी उसको छूने की कोशिश करी, उसके शरीर को छूने की कोशिश करी, वह चीख देकर चिचियाई यानी जोर से आवाज़ लगाई और एकदम उड़ी। नौकर के फैले हुए पंजे में वह जाकर, वह आकर भी नहीं आ सकी। तब वह उड़ती हुई एक सांस में माँ के पास गई और माँ की गोद में गिरकर सुबक कर यानी दुबक कर रोने लगी, रोती हुई सी सुबकने लगी, अरे माँ, अरे माँ। माँ ने बच्ची को छाती से चिपटाकर लगाकर, क्या है मेरी बच्ची, क्या है? पर बच्ची कांप कांप कर डर डर कर माँ की छाती से और चिपक गई और बोली, कुछ नहीं, बस सुबकती रह गई। ओ माँ, ओ माँ। बड़ी देर में उसे ढांढस बंधाकर यानी उसे तसल्ली देकर और तब वह पलक मीच कर यानी आँख झपकाकर मिचाकर वह उस छाती में ही चिपक कर सोई, जैसे अब पलक न खोलेगी, आंखें नहीं खोलेगी। इस तरह से जैनेन्द्र कुमार ने ये लेसन लिखा है। क्वेश्चन आंसर करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, किन बातों से ज्ञात होता है कि माधव दास का जीवन जीवन संपन्नता से, खुशहाली से भरा था और किन बातों से ज्ञात होता है कि वह सुखी नहीं था? माधव दास के पास बहुत बड़ी संगमरमर की कोठी थी, घर में एक बगीचा था, नौकर नौकरानियाँ थे। इस तरह से पता चलता है कि उसके पास सारी भौतिक सुख सुविधाएं थी। लेकिन किन बातों से पता चलता है कि वह सुखी नहीं था? क्योंकि वो घर में वीरान था, अकेला था और चिड़िया के ऊपर उसका मन आ गया था, उसको देखकर उसका मन को खुशी मिल रही थी, इसलिए वो उसको रोकने के लिए अलग-अलग तरह के प्रलोभन दे रहा था। इससे पता चलता है कि वो क्या था, सुखी होते हुए भी सुखी नहीं था। माधवदास क्यों बार-बार चिड़िया से कहता है कि यह बगीचा तुम्हारा ही है? क्या माधवदास निस्वार्थ मन से ऐसा कह रहा था? स्पष्ट कीजिए। माधवदास बार-बार चिड़िया से कहता है यह बगीचा तुम्हारा है क्योंकि वो उसको वहाँ पे रुकाना चाहता था, उससे वो प्रसन्न हुआ था। वो निस्वार्थ भाव से बिल्कुल नहीं कह रहा था, क्योंकि वो उसको रोक करके उसके अलग-अलग प्रलोभन दे रहा था कि मैं तुम्हारे पिंजरे के लिए पिंजरा बना दूंगा, सोने का पिंजरा बना दूंगा, तुम्हें सोने की कटोरी में खाना खिलाऊंगा, तुम्हारे लिए फूल लगवाऊंगा, अलग-अलग तरीके के बगीचे लगवाऊंगा, इस प्रकार के प्रलोभन उसको दे रहा था। इसलिए उसका मन बिल्कुल निस्वार्थ नहीं था, वो लालची मन से ये काम कर रहा था। माधवदास के बार-बार समझाने पर भी चिड़िया सोने के पिंजरे और सुख सुविधाओं को कोई महत्व नहीं दे रही थी। दूसरी तरफ माधवदास की नज़र में चिड़िया की जिद का कोई तुक न था। माधवदास और चिड़िया के मनोभावों के अंतर क्या-क्या थे, अपने शब्दों में लिखिए। माधवदास और चिड़िया के मनोभावों के अंतर भौतिक सुख सुविधाओं से परे थे, क्योंकि वो माधवदास सुख सुविधाओं को इम्पोर्टेंस महत्व देता था। वो चिड़िया को अपने बगीचे में रखने के लिए, अपनी आत्मसंतुष्टि के लिए उस चिड़िया को अपने बगीचे में रखने के लिए अलग अलग तरीके के प्रलोभन दे रहा था, उसके सोने का पिंजरा, सुख सुविधाएँ देने की कोशिश कर रहा था। वहीं चिड़िया अपनी माँ के महत्व दे रही थी, वो अपने माँ के पास जाना चाहती थी। वो सब चीज़ों को छोड़ करके माँ के महत्व को इम्पोर्टेंस महत्व दे रही थी। इसलिए चिड़िया के जो मनोभाव थे वो इस प्रकार के थे और माधवदास चिड़िया की इस जिद को बेतुकी मान रहा था कि व्यर्थ मान रहा था। फोर्थ वाला हम नहीं करेंगे, फिफ्थ वाला करेंगे। माँ मेरी बाट देखती होगी, नन्ही चिड़िया बार बार इसी बात को कहती है। आप अपने मन के अनुभव के आधार पर बताइए कि हमारी ज़िंदगी में माँ का महत्व क्या होता है। हमने भगवान को साक्षात नहीं देखा है, इस दुनिया में हमने माँ को ही भगवान का स्वरूप माना है। तो इसलिए हम चिड़िया है या माँ है, माँ सबके लिए इम्पोर्टेंट होती है, महत्वपूर्ण होती है। इसलिए चिड़िया भी उसको इम्पोर्टेंस दे रही थी और वो उसकी गोद में जा कर के रहना चाहती थी, सब सुख सुविधाओं को छोड़कर रहना चाहती थी। इस कहानी का कोई और शीर्षक देना हो तो आप क्या दे, देना चाहेंगे और क्यों? इस कहानी का अन्य शीर्षक हम सच्चा सुख देना चाहेंगे या ममता या माँ का महत्व देना चाहेंगे, क्योंकि सच्चा सुख हमें धन दौलत से नहीं मिलता, माँ से मिलता है, माँ की गोद में मिलता है। इसलिए हम इसका शीर्षक सच्चा सुख या माँ का महत्व दे सकते हैं। ठीक है, इस तरह से हमारे क्वेश्चन आंसर कंप्लीट होते हैं। लेसन नंबर नाइन हमारा चिड़िया की बच्ची यहीं पे ख़त्म होता है। ठीक है, थैंक यू.